राम दरबार में हनुमान जी महाराज राम जी की सेवा में इतने तन्मय हो गए कि गुरु वशिष्ठ के आने का उनको ध्यान ही नहीं रहा। सबने उठकर उनका अभिवादन किया, पर हनुमान जी नहीं कर पाए। वशिष्ठ जी ने राम जी से कहा कि आप गुरु का भरे दरबार में अभिवादन नहीं कर अपमान करने पर क्या सजा होनी चाहिए। राम जी ने कहा, गुरुवर आप ही बताएँ। वशिष्ठ जी ने कहा, मृत्युदंड। राम जी ने कहा, स्वीकार है। तब राम जी ने कहा कि गुरुदेव आप बताएँ कि यह अपराध किसने किया है। बता दूँगा, पर राम वो तुम्हारा इतना प्रिय है कि तुम अपने आप को सजा दे दोगे, पर उनको नहीं दे पाओगे। राम जी ने कहा, गुरुदेव राम के लिए सब समान है। मैंने सीता जैसी पत्नी का सहर्ष त्याग धर्म के लिए कर दिया, तो भी आप संशय कर रहे हैं। नहीं राम, मुझे तुम्हारे पर संशय नहीं है, पर मुझे दंड के परिपूर्ण पर पर संशय है। अतः यदि तुम यह विश्वास दिलाते हो कि तुम स्वयं उसे मृत्यु दंड अपने अबोध बाण से दोगे, तो ही मैं अपराधी का नाम और अपराध बताऊँगा। राम जी ने पुनः अपना संकल्प व्यक्त कर दिया। तब वशिष्ठ जी ने बताया कि यह अपराध हनुमान जी ने किया है। हनुमान जी ने स्वीकार कर लिया। तब दरबार में राम जी ने घोषणा की कि कल सायंकाल सरयू के तट पर हनुमान जी को मैं स्वयं अपने अमोघ बाण से मृत्यु दंड दूँगा। हनुमान जी के घर जाने पर उदासी की अवस्था में माता अंजनी ने देखा तो चकित रह गईं कि मेरा लाल महावीर, अतुलित बल का स्वामी, ज्ञान का भंडार, आज इस अवस्था में। माता ने बार बार पूछा, पर जब हनुमान जी चुप रहे तो माता ने अपने दूध का वास्ता देकर पूछा। तब हनुमान जी ने बताया कि यह प्रकरण हुआ है अनजाने में। माता आप जानती हैं कि हनुमान को संपूर्ण ब्रह्मांड में कोई नहीं मार सकता, पर भगवान राम के अमोघ बाण से भी कोई नहीं बच सकता। तब माता ने कहा कि हनुमान, मैंने भगवान शंकर से राम मंत्र नाम प्राप्त किया था और तुम्हें भी जन्म के साथ ही यह नाम घूटी में पिलाया था, जिसके प्रताप से तुमने बचपन में ही सूर्य को फल समझ भूख में, मुख में ले लिया। उस राम नाम के होते हुए कोई भी तुम्हारा बाल भी बांका नहीं कर सकता, चाहे वो स्वयं राम ही हों। उस राम नाम की शक्ति के सामने राम की शक्ति और राम के अमोघ शक्ति बाण की शक्तियाँ महत्वहीन हो जाएँगी। जाओ मेरे लाल, अभी से सरयू के तट पर जाकर राम नाम का उच्चारण करना आरंभ कर दो। माता के चरण छूकर हनुमान जी सरयू किनारे राम नाम राम राम रटने लगे। सायंकाल राम अपने संपूर्ण दरबार सहित सरयू तट के किनारे आए। सबको कौतूहल था कि क्या राम हनुमान को सजा देंगे, पर जब राम जी ने बार बार राम बाण अपने महान शक्तिधारी अबोध शक्ति बाण चलाए, पर हनुमान जी के ऊपर उनका कोई असर नहीं हुआ। तो गुरु वशिष्ठ जी ने शंका बताई कि राम, तुम अपनी पूर्ण निष्ठा से बाणों का प्रयोग कर रहे हो तो। राम ने कहा, हाँ गुरुदेव, मैं गुरु के प्रति अपराध की सजा देने को अपने बाण चला रहा हूँ। उसमें किसी भी प्रकार की चतुराई करके मैं कैसे वही अपराध कर सकता हूँ? तो तुम्हारे बाण अपना कार्य क्यों नहीं कर रहे हैं? तब राम जी ने कहा, गुरुदेव हनुमान राम राम की अखंड रट लगाए हुए हैं। मेरी शक्तियों का अस्तित्व राम नाम के प्रताप के सामने महत्वहीन हो रही हैं। इसमें मेरा कोई भी प्रयास सफल नहीं हो रहा है। आप ही बताएँ गुरुदेव, मैं क्या करूँ? गुरुदेव ने कहा, हे राम, आज से मैं तुम्हारे साथ तुम्हारा दरबार त्याग कर अपने आश्रम जाकर राम नाम जप हेतु जा रहा हूँ। जाते जाते गुरुदेव वशिष्ठ जी ने घोषणा की कि हे राम, मैं जान कर मान कर यह घोषणा कर रहा हूँ कि स्वयं राम से राम का नाम बड़ा है, महा अमोघ शक्ति का सागर है। जो कोई जपेगा, लिखेगा, मनन करेगा, उसकी लोक कामना पूर्ति होते हुए भी वो मोक्ष का भागी होगा। मैंने सारे मंत्रों की शक्तियों को राम नाम के समक्ष न्यूनतर माना है, तभी से राम से बड़ा राम का नाम माना जाता है। वो पत्थर भी तर जाते हैं जिन पर लिखा रहता है राम नाम।
संसार में हमें किसी का सहारा मिल जाना अच्छी बात है, किंतु किसी का सहारा बन जाना उससे भी अच्छी बात है। संसार में हर कोई दूसरों से तो सहारा चाहता है, मगर दूसरों को सहारा देना नहीं चाहता। सच्ची शांति के लिए दूसरों को सहारा देना चाहिए। किसी बेसहारे का सहारा बन जाना सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। आप आश्चर्य करेंगे कि जिस आनंद और शांति के लिए हम दर दर भटके हैं, जिसके लिए हमने तीर्थों के इतने चक्कर काटे हैं, आखिर वह आत्मसुख बहुत सस्ते में और आसानी से मिल गया, जो कि राम नाम में है। व्यक्ति दूसरों को सहारा देता है, उसे अपने लिए सहारा मांगना नहीं पड़ता, परमात्मा स्वतः ही दे देता है। किसी प्यासे को पानी पिलाने का, किसी गिरे हुए को उठाने का और किसी भूले को रास्ता दिखाने का अवसर मिल जाए तो कभी छोड़ना मत। तो दोस्तों, अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।